वेदांता स्टॉक में डिस्कस करेंगे और हमने आपसे कहा कि कभी भी गिरते हुए चाकू को कैच करने की गलती नहीं करेंगे। Never try to catch a falling knife. और हमने इस स्टॉक में क्या देखा कि मल्टीपल निगेटिव न्यूज़ रहे, कुछ एक न्यूज़ नहीं रहे, मल्टीपल निगेटिव न्यूज़ रहे, जहां बैंक डेट का कंसर्न दिखाया, प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बेची, चीप को लेकर के हमने देखा कि फॉक्सकॉन ने ये कोलेब्रेशन को डील को रद्द कर दिया। और इन सभी निगेटिव न्यूज़ के बाद उस स्टॉक में जहां 3 से 5 परसेंट अगर इंट्राडे की गिरावट हो, ऐसे स्टॉक को शॉर्ट टर्म के लिए कभी भी बाइंग नहीं करेंगे। हो सकता है आपने 240 पर ही बाइंग करा और ये आपको 248, 52 तक के लेवल्स दिखाएं, उसके बाद ब्रेकडाउन 220 आ जाए, 200 आ जाए और आपने 7-8 रुपीज़ पर शेयर गेन कर लिया। लेकिन ये एक सिस्टमेटिक ट्रेडिंग नहीं है, ये बिल्कुल गैम्बलिंग है। तो इस प्रकार से ट्रेडिंग करने से आपको बिल्कुल बचना चाहिए। इस समय 240 के प्राइस दिख रहे हैं और जो न्यूज़ है वो आप सभी को पता है, एल्युमिनियम बिजनेस को लेकर के सीईओ हायर करे गए, वो भी हमने कहा। और लगभग कंपनी को 30,000 करोड़ 2024-26 के बीच में डेट भरने हैं, चुकाने हैं। और यहाँ यही सभी कॉमनली न्यूज़ आपको दिख रहा है। और हमने देखा कि मॉर्गन स्टैनली ने बाइंग करा, जो ट्विन स्टार इसके प्रमोटर सेल करें, डिलीवरी भी बेटर दिखी, लेकिन टेक्निकल ट्रेंड काफ़ी अंडर परफॉर्म है और ऐसे स्टॉक को मैं चाहता हूं कि आपको पकड़ने से बचना चाहिए। इस समय ये देखेंगे, ये एक ट्रेंड लाइन था, इसको रिस्पेक्ट करा स्टॉक ने, 220 से 400 के लेवल्स दिखे, लेकिन यहाँ इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन करते दिख रहा है। अब जो मेजर सपोर्ट इस स्टॉक में है वो नियर अराउंड 200 के आसपास का है। बहुत सारे मैसेजेस पिछले वीडियो के कमेंट में जाकर के आप देखें तो 90 और 75 तक के लेवल्स भी लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं। तो अगर आप कोई लेवल कह रहे हैं उसके पीछे के क्या लॉजिक है वो कमेंट में लिखें या फिर ऐसे तुक्का मारने से बचें। मुझे लगता है कि इस स्टॉक में 185 200 एक मेजर सपोर्ट है जहां तक के मैक्सिमम लेवल दिख सकते हैं। मिनिमम 272 के लेवल को ब्रेकआउट करने दे तभी लॉन्ग करेंगे। इस समय रिस्क रिवार्ड बिल्कुल फेवरेबल नहीं दिख रहा है।